Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं Score Foundation और राजीव गांधी फाउंडेशन।
Eyeway Yeh Hai Roshni रोशनी रोशनी का कारवां।
रोशनी जो करती है अंधेरे को दूर,
रोशनी जो लाती है दिल में नूर।
रोशनी जो दिखाती है रास्ता।
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan.
हमारे सभी सुनने वालों को सलीमा का आदाब।
और हमारी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वगैरह वगैरह।
वाह, ये हुई ना बात। भाई तुम ऐसे ही इस शो में आया करो, यानी कि हंसते हंसाते लोगों को गुदगुदाते, <laughs> क्योंकि अगर देखा जाए तो दुनिया के हर इंसान को दरअसल इसी की तलाश है, यानी कि थोड़ा सुकून, थोड़ा सा प्यार और कभी-कभी तकरार।
जी हाँ, सही कहती हैं आप, सुकून किसी पेड़ पे नहीं उगता, खुशियां गांव के हाट या मेट्रोस के मॉल्स में नहीं मिलती, खुद अपने अंदर ढूंढनी होती हैं। और इसीलिए हर हफ्ते हम निकल पड़ते हैं अपने कारवां के साथ सांसों से परे जिंदगी के असल चेहरे को ढूंढने।
वाह जी, जिसका नाम है Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan. और आज हमारा ये कारवां जो कुछ रोशन करेगा वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट, बेहद अहम है। अ, सुना अरशद कि किस तरह अ, नरेंद्रपुर के Ramakrishna Mission Blind Boys Academy के लड़कों ने ये साबित कर दिया है कि कहिए तो आसमां को जमीन पर उतार लाएं, मुश्किल नहीं है कुछ भी अगर ठान लीजिए।
जी। वाह वाह, बेशक, बिल्कुल सही कहा आपने। मैं आपकी बातें सुन के तो ऐसा लग रहा है कि इन लड़कों ने जरूर कोई काबिल तारीफ कारनामा अंजाम दिया है।
You are absolutely right, Arshad.
hmm
American BPO company Transtech ने Ramakrishna Mission Blind Boys Academy के लड़कों के स्किल को रिकग्नाइज कर लिया है।
हम्म
ये स्किल क्या है, जरा गौर से सुनो।
जी।
ट्रांसटेक अमेरिकन डॉक्टर्स के लिए मेडिकल ट्रांसक्रिप्शन का काम करती है।
हाँ हाँ।
उन्हें पता चला कि एकेडमी के दृष्टिहीन बच्चों ने यूएस में ट्रांसक्रिप्शन का काम किया है, तो उन्होंने एकेडमी के डायरेक्टर सुदर्शन बागरी को कांटेक्ट किया और इच्छा व्यक्त की कि वो बच्चों को खास ट्रेनिंग देना चाहते हैं।
जी हाँ, ये पूरी एक्सरसाइज इतनी आसान नहीं थी क्योंकि मेडिकल टर्म्स और अमेरिकन एक एक्सेंट को समझने में उन्हें का खासी दिक्कत और दुश्वारी का सामना करना पड़ता था।
हम्म हम्म।
फिर ह्यूमन बॉडी का डायग्राम देखे बगैर तमाम चीजों को फॉलो करना इतना आसान नहीं था। लेकिन आसान काम करने वालों का नाम इस तरह थोड़ी लिया जाता है।
Ramakrishna Mission Blind Boys Academy के लड़कों ने नामुमकिन दिखने वाला काम संभव करके दिखाया।
जी।
और उनका ये प्रयास, उनकी ये कोशिश अंधेरे में फैलते प्रकाश की तरह है, जिससे एक नए सवेरे की शुरुआत होती है।
और अब आइए अपना कारवां दूसरे पड़ाव तक पहुंचाएँ और मुलाकात करें एक नौजवान से जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत फैशन इंडस्ट्री में की, लेकिन एक रोड एक्सीडेंट में उनकी आँखें चली गई और अब उन्होंने एक नए जीवन की शुरुआत की है। ये जीवन क्या है, कैसा है, कितनी उलझने, कितनी दुश्वारियाँ, ये सब जानते हैं खुद सिद्धार्थ शर्मा की जुबानी, जिनके साथ हैं George Abraham.
नमस्कार सिद्धार्थ, सबसे पहले आप हमारे सुनने वालों को यह बताइए कि पब्लिक रिलेशंस क्या है?
पब्लिक रिलेशंस एक मीडियम है जिससे एक ब्रांड या एक कंपनी या कोई इंडिविजुअल या कोई स्पोर्टिंग बॉडी अपने आप को मीडिया के थ्रू प्रकाशित करती है। जैसे अगर आप अखबार खोल के सुबह किसी फैशन शो के बारे में पढ़ें तो चांसेस बहुत ब्राइट हैं कि ये सारा जो कवरेज आया है या आपके टीवी पे या अखबारों में या मैगजीन में, ये किसी पब्लिक रिलेशंस एजेंसी के थ्रू हुआ हो।
यानी कि मीडिया के थ्रू पब्लिसिटी।
मीडिया के थ्रू पब्लिसिटी, दैट्स राइट.
ये पब्लिक रिलेशंस बिजनेस में आपका स्पेसिफिक रोल क्या है?
सबसे पहले अपने क्लाइंट के साथ इंटरेक्शन, उसके बाद क्लाइंट के जो नीड्स हैं उसको समझना और फिर उसको एग्जीक्यूट करना। कहने का मतलब जो क्लाइंट पब्लिसिटी जिस तरीके का चाह रहा है उसको समझना, उसका एक्शन प्लान बनाना और फिर उसको वेरियस मीडिया के थ्रू प्रकाशित करना।
सिद्धार्थ, आपकी आँखों की रोशनी कैसे चली गई?
दिसंबर 1990 में मैं रात को अपने दोस्त के साथ घर वापस आ रहा था तो अचानक रास्ते के बीच एक पुलिस बैरिकेड लगा हुआ था। तो अनफॉर्चुनेटली वो बैरिकेड ब्लैक कलर का पेंटेड था और रात काफ़ी धुंधली सी रात थी। तो मैं अपने मोटरसाइकिल पे अपने दोस्त के साथ बैठा था और उस बैरिकेड में हिट किया मोटरसाइकिल ने और गिर के रोड पे मेरी आँखें की, मेरी आँखों की रोशनी चली गई।
ये दुर्घटना के बाद आपकी ज़िंदगी ने किस तरफ मोड़ लिया?
मैंने अपना जर्नी सबसे पहले एन आई वी एच देहरादून में शुरू किया, National Institute for the Visually Handicapped, जहाँ पे एलिमेंट्री ट्रेनिंग दी जाती है ब्रेल, मोबिलिटी, होम मैनेजमेंट जैसी श्रृंखलाओं में। तो वो चार महीने मैंने एन आई वी एच में किया। उसके बाद मैं वापस गया अपने एक्सपोर्ट हाउस में जहाँ मैं काम कर रहा था एक डेढ़ साल के बाद। वहाँ पे काम करने की पूरी उम्मीद रखी, काम भी किया, डट के काम किया, पर रियलाइज़ कर गया था कि अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो ये फील्ड मेरे लिए ठीक फील्ड नहीं रहेगा। 1997 के आखिर में मैंने वर्ल्ड कप के बारे में सुना, जो हमारे भारत में फर्स्ट ब्लाइंड क्रिकेट का वर्ल्ड कप होने वाला था 98 में, जहां मेरी आपसे मुलाकात हुई थी। और उस बीच पब्लिक रिलेशंस का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग था वर्ल्ड कप का, क्योंकि हमने दुनिया को बताना था और अपने भारतवासियों को बताना था मीडिया के थ्रू कि ऐसा बहुत बड़ा पहली बार दुनिया में वर्ल्ड कप होने वाला है ब्लाइंड क्रिकेट का। तो उसमें मैं जुट गया और उस बीच एक प्रोफेशनल पब्लिक रिलेशंस कंपनी से मुलाकात हुई, जिन्होंने मेरे को काम करने का मौका दिया। वहाँ चार पाँच साल आ, आ, काम किया मैंने, सारी चीज़ों को समझा, ये पब्लिक रिलेशंस फील्ड के बारे में आ, समझा और आ, आज आ, अपनी कंपनी खोल के आ, बहुत खुशलपूर्वक ज़िंदगी व्यतीत कर रहा हूँ।
अगर किसी को पब्लिक रिलेशंस फील्ड में दाखिल करना है तो उनका बेसिक क्वालिफिकेशंस और उनमें कौन से क्वालिटीज़ होना ज़रूरी है?
पब्लिक रिलेशंस फील्ड जो है नॉर्मली ग्रेजुएशन के बाद, कॉलेज के बाद लोग एक एक साल का डिप्लोमा करते हैं पब्लिक रिलेशंस और एडवर्टाइजिंग में, या आजकल तो थोड़ा और एडवांस्ड हो गया ये फील्ड। ग्रेजुएशन के बाद दो साल के पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज होते हैं मास कम्युनिकेशंस के। ये कोर्सेज लोग लेते हैं कॉर्पोरेट कम्युनिकेशंस जिसमें सीखते हैं, जिसमें एडवर्टाइजिंग सीखते हैं, जिसमें पब्लिक रिलेशन सीखते हैं, और इन सब चीज़ों को लेके वो आगे अपना प्रोफेशनल करियर बढ़ाते हैं। तो अगर आप विजुअली इम्पेयर्ड हैं, अभी तक तो मुझे पता नहीं है कि देश में किसी ने ऐसे कोर्सेज ब्लाइंड लोगों के लिए ऑफर किए हैं, पर I am sure there will be an opportunity आगे चल के। और एक और चीज़ मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगा, पब्लिक रिलेशंस सिर्फ मीडिया से रिलेटेड नहीं है। अगर आप सक्सेसफुल पब्लिक रिलेशंस प्रोफेशनल बनना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से, जैसे मेरे पास था एक कॉमर्स का बैकग्राउंड या एक आर्ट्स का बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके communication skills both spoken and written are very important. Your ability to understand the financial markets, ये बहुत uh, ज़रूरी है। Your ability to understand corporate stories, marketing stories, various angles of stories, you have to be uh, up to date uh, in various fields uh, to actually be a successful public relations person.
आप एक उदाहरण हैं जो पब्लिक रिलेशंस फील्ड में एंटर करके सिद्ध किया कि दृष्टिहीन लोग भी ये प्रोफेशन कर सकते हैं।
ज़रूर, अगर क्षमता हो तो कुछ भी असंभव नहीं है आज के ज़माने में।
रुचि एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। अगर आपको इंटरेस्ट है मीडिया में, आपको अगर इंटरेस्ट है जनरल न्यूज़ में, न्यूज़ जनरेशन में और पब्लिसिटी में अगर आप आना चाहते हैं किसी तरीके की पब्लिसिटी रिलेटेड फील्ड में, तो पब्लिक रिलेशन से बेहतर मेरे हिसाब से कोई फील्ड नहीं है।
चलते चलते एक आखिरी सवाल सिद्धार्थ, आपके जो आम दिन है, योर नॉर्मल डे कैसे होता है?
हमारे ऑफिस में सारे नेशनल डेलीज, सारे नेशनल न्यूज़पेपर्स आते हैं, फाइनेंशियल पेपर्स और मेन लाइन न्यूज़पेपर्स। हमारा सबसे पहले काम ये है कि हम इनको पढ़ें और देखें कि हमारे अपने क्लाइंट्स के बारे में आज कोई न्यूज़ आई है जो हमने डिसेमिनेट करी हो कुछ दिन पहले। तो ये सारा न्यूज़ जो है डेली पढ़ के लोग मुझे सुनाते हैं। उसके बाद रूटीन का काम शुरू होता है जहाँ पर क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्शन होता है डेली, उनके साथ मेरी फ़ोन पे बात, फिर उसके बाद जो भी ईमेल्स आए हों कंप्यूटर पे तो सारे ईमेल्स को रिप्लाई करना है। मीटिंग्स होती हैं दिन में, प्रेस के राउंड्स करने पड़ते हैं जहां हम इंडिविजुअली जाके मीडिया वालों को मिलते हैं।
सिद्धार्थ, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमसे बात किया, अपनी ज़िंदगी के बारे में काफ़ी कुछ बताया। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत खूब सिद्धार्थ, दरअसल तुम्हारी इस हिम्मत से जाने कितने लोगों को ताकत मिली होगी। तुम्हारी इस छोटी सी बातचीत ने न जाने मायूस दिलों में आशा की कितनी किरणें बिखेर दी होंगी। कीप इट अप। और अब अब क्या एक और ऐसे योद्धा के बारे में जानेंगे हम जो अपने हक के लिए अपनी किसी भी कमजोरी से ऊपर उठकर लड़ सकता है, जीत सकता है।
अब क्या?
हमारे साथ हैं एक बार फिर ओमपुरी, और वो बता रहे हैं रवि अरोड़ा के बारे में, जिन्होंने अपनी तरह की एक मिसाल कायम की है।
श्री रवि कुमार अरोड़ा एक ऐसे जुझारू इंसान जिन्होंने हर कठिनाई का डटकर मुकाबला करते हुए अपने सपनों को सच कर दिखाया। 24 सितंबर 1973 को मधुपुर, झारखंड में जन्मे श्री रवि कुमार अरोड़ा की दृष्टि जन्म से ही बेहद कमजोर थी। इसके बावजूद वो हमेशा से ही एक सरकारी सेवक बनना चाहते थे ताकि वो देश के विकास में अपना सार्थक योगदान दे सकें। अपनी मंजिल की ओर लगातार बढ़ते हुए उन्हें कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। वो जहां गए वहीं लोगों ने उनकी काबिलियत पर शंका जाहिर की और उनका मजाक उड़ाया, पर इसके बावजूद उन्होंने हार नहीं मानी, जिसका नतीजा ये हुआ कि वर्ष 2001 में सिविल सर्विसेज की सभी लिखित परीक्षाएं पास कर वो भारतीय डाक सेवा के योग्य घोषित कर दिए गए। और यहीं पर उनका सामना हुआ अपने जीवन की सबसे बड़ी कठिनाई का, जब मेडिकल जांच के दौरान उन्हें शारीरिक रूप से अयोग्य घोषित कर दिया गया। पर वो हताश नहीं हुए। उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में अपील कर इंसाफ की मांग की और जो उन्हें मिला भी।
आज बेहद कमज़ोर दृष्टि के बावजूद श्री अरोड़ा प्रोबेशनर के तौर पर अपनी ड्यूटी बखूबी निभा रहे हैं।
तो ये थे ओमपुरी जो बता रहे थे कि कितने तूफ़ान पलट देता है साहिल तन्हा।
वाह।
और अब चलिए अपने एडवाइस सेक्शन में चलते हैं, जहाँ रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ़ इंडिया में एकेडमिक्स के असिस्टेंट डायरेक्टर सुबोध कुमार, जो बहुत ही यूजफुल जानकारियाँ हमें दे रहे हैं, उनके लिए जो रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ़ इंडिया की सेवाएँ लेना चाहते हैं या ऐसे दृष्टिहीन लोगों के लिए जो टीचिंग में या रिहेबिलिटेशन में अपना करियर बनाना चाहते हैं।
Subodh ji, rehabilitation council of India क्या है और इसके उद्देश्य क्या हैं?
भारतीय पुनर्वास परिषद एक संविधानिक संवैधानिक निकाय है जिसे पार्लियामेंट ने उन्नीस यानी 1992 सितंबर में पास किया और ये एक्ट 1993 में लागू हुआ, जो कि पूरे भारत देश में एक साथ विकलांगता और विशेष शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रही है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है, विकलांगता और विशेष शिक्षा के क्षेत्र में ट्रेनिंग कोर्सेज को स्टैंडर्डाइज करना, वैसे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस जो इस प्रकार के कोर्स चलाते हैं उनको मॉनिटर करना और वैसे पुनर्वास कर्मी या पुनर्वास व्यावसायिक जिन्हें भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त है, जिन्होंने ये कोर्स किया है, उनके लिए रजिस्ट्रेशन करना, पुस्तिका को वहन करना।
अच्छा, मोटे मोटे तौर पर इसके कार्यक्षेत्र क्या हैं?
विकलांगता के क्षेत्र में कोर्स करिकुलम को डेवलप करना और ये जो कोर्स करिकुलम होते हैं सर्टिफिकेट लेवल से एमफिल लेवल तक होते हैं। हमारे यहाँ जो कोर्सेज होते हैं भारतीय पुनर्वास परिषद में, जिनकी मान्यता दी जाती है, सर्टिफिकेट लेवल होते हैं, diploma level, degree level, PG diploma level और यहाँ तक कि मास्टर और एमफिल लेवल के भी कार्यक्रम होते हैं, जो कि पूरे भारतवर्ष में विभिन्न शिक्षण प्रशिक्षण संस्थानों के द्वारा, विश्वविद्यालयों के द्वारा चलाए जाते हैं, जिनकी मान्यता भारतीय पुनर्वास परिषद देती है। एक मुख्य कार्य यह है। दूसरा कार्य जो आरसीआई का है, विकलांगता के क्षेत्र में वैसे ट्रेनिंग सेंटर्स या कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी जो कोर्स चलाने के लिए इच्छुक हैं, उनके लिए विभिन्न मापदंडों को तैयार करना और उसके बाद जो इनसे रिलेटेड है वैसे ट्रेनिंग कॉलेजेस जो कोर्स चलाना चाहते हैं उनको मान्यता देना और आरसीआई नॉर्म्स को अगर वो पालन नहीं करते हैं तो मान्यता को निरस्त करना भी भारतीय पुनर्वास परिषद का एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। और साथ में वैसे प्रोफेशनल्स या पर्सनल जिसे हम व्यावसायिक पुनर्वास व्यावसायिक कहते हैं, जिन्होंने ये कोर्स किया है और विकलांगता के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, उन्हें रजिस्ट्रेशन नंबर लेना आवश्यक है।
और ये रजिस्ट्रेशन लेने के बाद वही इस प्रकार के विकलांगता के क्षेत्र में काम कर सकते हैं। ये ब्रॉड फ़ंक्शन है। इसके साथ एक और जानकारी देना चाहूँगा, जो फ़ंक्शन के बारे में आपने जो चर्चा किया, इसमें हम बता देना चाहते हैं जो आज तक काउंसिल ने 54 ट्रेनिंग कोर्सेज ट्रेनिंग कोर्सेज को डेवलप किया है और आज तक तो आज तक हमारे पास 201 मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान है, विश्वविद्यालय के सहित इसमें राष्ट्रीय संस्थान भी हैं, एपेक्स लेवल ऑर्गेनाइजेशन भी हैं, जो हमारे मान्यता प्राप्त कोर्सेज को चलाती हैं विकलांगता और विशेष शिक्षा के क्षेत्र में।
आरसीआई किस तरह सुनिश्चित करता है कि विकलांगों तक बेहतर सेवाएँ पहुंचाई जा सकें?
हम कोशिश करते हैं जो वैसे ट्रेनिंग कॉलेज जो कि हमारे कोर्स चलाते हैं उस नॉर्म्स का पालन करें। तो हमारी कोशिश यही रहती है प्रोफेशनल जो इस फ़ील्ड में काम कर रहे हैं कम से कम उनके पास में प्रॉपर या आरसीआई अप्रूव्ड रिहैब क्वालिफिकेशन हो, इस फ़ील्ड में काम करने के पहले उनके पास पूरी योग्यता हो। दूसरा जो हमारा जो इंश्योर करते हैं, जो कंटिन्यूइंग रिहैब एजुकेशन करके एक प्रोग्राम है जो आरसीआई स्पॉन्सर करती है और पूरे देश भर में चलाया जाता है और हमारे मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थानों में ही ये फाइव डेज़ का ट्रेनिंग प्रोग्राम किया जाता है। उद्देश्य होता है जो अपने नॉलेज को अपडेट करना। जिन्होंने ये कोर्स कर लिया है उनका रजिस्ट्रेशन को हम लोग नवीनीकरण या रिन्यूअल करते हैं। उसके अलावा हम ये भी कोशिश करते हैं अगर इस प्रकार के कोई व्यक्ति या प्रोफेशनल मैल प्रैक्टिस में इंडल्ज पाए जाते हैं या गलत कामों में या हमारे जो प्रोफेशनल कोड या एथिक्स होते हैं उनका पालन नहीं करते हैं तो शिकायत मिलने पर हम लोग उन्हें लीगल एक्शन भी ले सकते हैं।
और अगर अनस्किल्ड या अनट्रेन्ड लोग किसी भी एनजीओ में काम करते पाए जाएँ तो उनके खिलाफ कौन से कदम उठाए जा सकते हैं?
हमारे आरसी एक्ट में एक ऐसा प्रोविज़न है, अगर कोई भी व्यक्ति बिना किसी क्वालिफिकेशन के या अनस्किल्ड जो पर्सन या पर्सन्स हैं इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं और हमारे पास किसी कंप्लेन मिलती है खासकर डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ में, आरसीआई ज़रूर ही अपने एक्ट के दायरे में रहकर कार्रवाई करती है।
सुबोध जी, एक आखिरी सवाल, अगर एक दृष्टिहीन व्यक्ति रिहैबिलिटेशन में अपना करियर बनाना चाहता है तो आरसीआई उसकी मदद किस तरह कर सकता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है, भारतीय पुनर्वास परिषद विकलांगता के क्षेत्र में ही विकलांगों के लिए ही काम करती है और खासकर प्रशिक्षण कार्यक्रम हमारे जो होते हैं सभी के लिए खुले हैं, उपलब्ध हैं। लेकिन वैसे व्यक्ति जो कि किसी प्रकार की विकलांगता से ग्रसित है, खासकर आपने पर्सन विद विजुअल impairment या नेत्रहीन व्यक्तियों के बारे में कहा है, हम तो मोटिवेट करते हैं, आरसीआई मोटिवेट करती है इस प्रकार के व्यक्तियों को जो हमारे साथ जुड़े, हमारे प्रशिक्षण कार्यक्रमों को करें। आपकी जानकारी के लिए हम आपको यह बता देना चाहते हैं, जो खासकर ब्लाइंड पर्सन्स जो इस फ़ील्ड में बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं और आज के दिन में ब्लाइंड पर्सन्स यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ स्पेशल एजुकेशन में फैकल्टी मेंबर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं और बहुत ही अच्छे सक्सेसफुल रिहैब प्रोफेशनल्स हैं और उनका कंट्रीब्यूशन बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा खासकर जो ये तो मैंने कहा जो कहाँ किस लेवल पे काम कर रहे हैं, एडमिशन के लिए आरसीआई पर्सन्स विद डिसेबिलिटी के एडमिशन के लिए आरसीआई बहुत रिलैक्सेशन देती है। आपको मैं उदाहरण के तौर पर ये बता दूँ, हमारे पास बीएड स्पेशल एजुकेशन कोर्स है, डिस्टेंस एजुकेशन मोड से जो आरसीआई चला रही है। इस कोर्स की जो एंट्री क्वालिफिकेशन है, एडमिशन क्वालिफिकेशन जो है, उसमें दो साल का काम करने का अनुभव कंपलसरी है सामान्य व्यक्तियों के लिए। लेकिन जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी हैं, किसी प्रकार की विकलांगता से ग्रसित हैं और ये कोर्स करने के लिए इच्छुक हैं, उनके पास कम से कम एंट्री क्वालिफिकेशन है, तो ये दो साल का जो वर्किंग एक्सपीरियंस है इसको आरसीआई वेव ऑफ कर देती है, इनका एग्जाम्पशन किया जाता है। In the field of visual impairment हमारे पास diploma in special education visual impairment है, विशेष विशेष अध्यापक जो कि नेत्रहीन या के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, बच्चों के साथ काम करना चाहते हैं, उनके लिए प्रोग्राम है। उसके अलावा हमारे पास कार्यक्रम जो डिग्री लेवल पे हैं, जो आरसीआई रिकॉग्नाइज करती है, उसे कहते हैं bachelor degree in mobility science. अभी अब जैसा कि आपने सुना होगा, जगत गुरु राम भद्राचार्य हैंडीकैप विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी चित्रकूट में स्थापना हुई है इनकी, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने स्थापना किया है और खासकर इसमें ब्लाइंड और विकलांगता से ग्रसित बच्चों के लिए, व्यक्तियों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम की व्यवस्था की गई है। आरसीआई ने इनकी मान्यता दी है और वहाँ पर डिप्लोमा लेवल तो नहीं अभी शुरू हुआ है, लेकिन वहाँ पर बीएड, स्नातक स्तर पर बीएड और एमएड लेवल की Vision impairment क्षेत्र में वहाँ पर प्रशिक्षण कार्यक्रम चल रहे हैं, जिनकी मान्यता आरसीआई से दी गई है। और प्रोविजन के अंतर्गत जो कि यूनिवर्सिटी के जो स्टैचू उसके अंतर्गत जो विजुअल इम्पेयर्ड हैं या ब्लाइंड बच्चे हैं या स्टूडेंट्स हैं, उनको वो प्रेफरेंस देते हैं एडमिशन के लिए।
अगर आप दृष्टिहीनता के बारे में हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या कोई खास जानकारी हमें देना चाहते हैं तो zero nine eight nine six triple zero triple five और हरियाणा से nine eight nine six triple zero triple five पर कॉल करें। सुबोध कुमार जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी सारी जानकारियाँ हमारे सुनने वालों के साथ बांटी। और अब चलें उस तरफ कि जहाँ फिजाओं में संगीत सरसरा रहा है।
वाह, मैं समझी, यानी कि हमारा section artist of the month.
क्या बात है।
सही है ना? अरे होशियार हूँ मैं, तुम्हें अच्छी तरह जानती हूँ। मुझे तो इस सेक्शन का इतना इंतजार रहता है अरशद, और बहुत ही बेसब्री से रहता है, क्योंकि यहाँ हमारी मुलाकात होती है ऐसे लोगों से जो कि क्रिएटिव हैं, जिनके हाथों में कुछ रचने का हुनर है।
हाँ हाँ। जी हाँ।
तो आज जो कलाकार हमारे साथ हैं उनका नाम है ऋत्विक राजन, और ऋत्विक जी बेंगलोर से हैं।
हम्म हम्म।
जन्म से ही दृष्टिहीन हैं, पर बहुत ही खूबसूरत गाते हैं अरशद, और साथ ही साथ हारमोनियम भी बजाते हैं।
भाई मुझसे इंतजार नहीं हो रहा।
<laughs>
जीवन से भरी तेरी आँखें मजबूर करे जीने के लिए, जीने के लिए सागर भी तरसते रहते हैं तेरे रूप का रस पीने के लिए, पीने के लिए जीवन से भरी तेरी आँखें। तस्वीर बनाए क्या कोई क्या कोई लिखे तुझ पे कविता। रंगों चंदों में समाएगी, रंगों चंदों में समाएगी, इस तरह से इतनी सुंदरता सुंदरता। एक धड़कन है तो दिल के लिए, एक जान है तू जीने के लिए, जीने के लिए जीवन से भरी तेरी आँखें।
भागता फिसलता वक्त ये कह रहा है कि अगर कुछ कहना सुनना है तो कह लें, क्योंकि ये कारवां पहुँचता है अपनी मंजिल की ओर। और चलते चलते हम बता दें कि हमारे प्रोग्राम सात के लकी विजेता कौन हैं। सवाल था कि डेफ एंड ब्लाइंड आदमी की छड़ी किस रंग की होती है? और जवाब है,
व्हाइट विद रेड स्ट्राइप्स।
जी हाँ, सफ़ेद और लाल धारी वाली। और इस कॉन्टेस्ट में, यानी प्रोग्राम नंबर सात के सवाल में जिन्होंने विजय हासिल की है, उनका नाम भी विजय है, विजय चावला।
अरे वाह, क्या what a coincidence.
<laughs> तो विजय चावला जी, जो कि इंदिरापुरम नई दिल्ली के पास रहते हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको हम टी शर्ट भेज रहे हैं, आपको मिल जाए तो हमारा भी शुक्रिया अदा कर लीजिएगा।
जी, और जैसे जैसे आप एंजॉय करेंगे हमें याद रखिएगा, क्योंकि हम तो आपको हमेशा याद रखते हैं। अगले हफ्ते हम ज़रूर याद रखेंगे कि इस प्रोग्राम में हम आपके साथ शिरकत करें।
लेकिन लेकिन अभी तो एक सवाल पूछना बाकी रह गया है।
अरे हाँ, इस इस प्रोग्राम का सवाल तो मैं पूछती हूँ, गौर से सुनिए, बड़ा अच्छा सा सवाल है क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को इसका जवाब अभी अभी फौरन पता चल जाएगा।
जी हाँ।
तो सवाल है, what is the name of the deaf blind woman who was the inspiration for the film Black starring Rani Mukherjee and Amitabh Bachchan?
अगर इसको मैं आसान सीधे सीधे लफ्जों में कहूं तो ये कि वो फिल्म यानी ब्लैक फिल्म जिसमें अमिताभ बच्चन और रानी मुखर्जी ने काम किया है, वो किस डेफ एंड ब्लाइंड वुमन से इंस्पायर्ड होकर बनी है?
जी।
इसका जवाब आप हमें जल्द से जल्द हमारे इस पते पे भेज दें।
ये है हमारा address Eyeway radio contest Score Foundation PO Box 3903 New Delhi 49।
पंद्रह दिनों के अंदर अंदर तक हमें आपका जवाब मिल जाना चाहिए, क्योंकि उन्हीं सही उत्तर के आधार पर हम उनका लकी ड्रॉ निकालेंगे और पांच लकी विजेताओं को मिलेगा एक स्पेशल आईवे टी शर्ट। बहुत जरूरी बात जो आपसे करनी है, भाई हम ये चाहते हैं कि आपका पार्टिसिपेशन, आपका सहयोग हमें हमेशा मिलता रहे। हम चाहेंगे कि आप अपनी समस्याएं, चाहे वो लीगल हों, मेडिकल हों, अधिकारों से संबंधित रखती हों, रोजगार या शिक्षा के बारे में हो, किसी भी तरह की समस्या जो Blindness से संबंधित हो, तो zero nine eight nine six triple zero triple five और हरियाणा से nine eight nine six triple zero triple five पर कॉल करें।
या हमारी ईमेल आईडी भी नोट कर लें radio at Eyeway E Y E W A Y Eyeway dot O R G पर लिखें। और हाँ, हमारा पोस्टल एड्रेस जरूर नोट कर लें। ये है Eyeway radio programme, Score Foundation, PO Box 3903, New Delhi 49। तो चलिए अब मुझे सलीमा रजा को इजाजत दीजिए।
और अरशद इकबाल को खुदा हाफिज।
खुदा हाफिज।
Eyeway Yeh Hai Roshni Ka Karawan। Eyeway
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता थे Score Foundation और राजीव गांधी फाउंडेशन।
ये है रोशनी, रोशनी, रोशनी का कारवां, रोशनी। Eyeway ये है रोशनी का कारवां।